Welcome to BeDigital. दोस्तों, आज के वीडियो में बात करेंगे Uttarakhand में BRP, CRP और प्राइमरी शिक्षक भर्ती के Latest Update के बारे में। कंप्लीट जानकारी प्राप्त करने के लिए आप हमारा टेलीग्राम या व्हाट्सअप ज्वाइन कर सकते हैं। जैसा कि आप सभी को पता है कि Uttarakhand में BRP और CRP की भर्ती एक बहु प्रतीक्षित भर्ती थी और जिसके फॉर्म 14 जुलाई तक भरे गए। 14 जुलाई तक बीएड वालों ने इसमें अप्लाई किया है। कई लोग ऐसे हैं जो अप्लाई नहीं कर पाए, लेकिन अब BRP CRP भर्ती को लेके एक नया अपडेट सामने आ रहा है। भर्ती निविदा में अन्य कंपनी को देने के आदेश को लेकर हाईकोर्ट ने फिलहाल BRP CRP भर्ती को रोक लगा दिया है, लेकिन इसमें निराश होने वाली कोई बात नहीं है। आइए इस न्यूज़ को समझने का प्रयास करते हैं। हाईकोर्ट ने शिक्षा विभाग में ब्लॉक रिसोर्स पर्सन BRP और CRP की भर्ती के लिए आमंत्रित की गई निविदा किसी अन्य एजेंसी को देने के आदेश पर रोक लगा दी है। मुख्य न्यायाधीश न्यायमूर्ति ऋतु बहारी जी एवं न्यायमूर्ति राकेश थपलियाल जी की खंडपीठ ने सोमवार को मामले की सुनवाई के बाद रोक लगाने का निर्णय निर्णय लिया है। तो ये जो है केवल फिलहाल रोक लगाई गई है, निरस्त नहीं की गई है। तो आपको ये ध्यान रखना है, निरस्त करना और रोक लगाना एक अलग बात है। रोक लगाई गई है तो ये रोक हट भी सकता है। आइए क्या है मामला समझते हैं। मामले के अनुसार mass management private limited company है एक, और ये ठीक अलंकृत कंपनी के पैरेलल कंपनी है। इन्होंने हाईकोर्ट में याचिका दायर करके कहा कि BRP CRP की भर्ती के लिए निविदा आमंत्रित की गई थी, क्योंकि ये BRP CRP भर्ती को लेके कई बार टेंडर जारी किया गया था और एक बार जो है tender mass management private company limited को मिला था। याचिका की ओर से कहा गया कि समग्र शिक्षा राज्य परियोजना निदेशक की ओर से निविदा को खारिज कर दिया गया है। तो यहाँ पे आपको बता दें कि समग्र शिक्षा अभियान की ओर से राज्य परियोजना निदेशक की ओर से जो है mass mass management private limited को जो निविदा मिली थी वो खारिज कर दी गई थी। खारिज करने की वजह कुछ टेक्निकल हो सकती है, कुछ अन्य वजह हो सकती है, जो कि फ़िलहाल बाद में कोर्ट में बताया जाएगा। लेकिन फ़िलहाल जो है ये आप समझ लीजिए कि ये जो टेंडर पहले मिला था मास मैनेजमेंट कंपनी को मिला था और उनका जो टेंडर विभाग द्वारा खारिज कर दिया गया था और इसी खारिज करने के कारण जो है mass management service private company ने इसमें स्टे ले लिया है। राज्य परियोजना निदेशक की ओर से आदेश के खिलाफ याचिकाकर्ता ने हाईकोर्ट में दायर याचिका दायर की थी और 20 फरवरी 2024 को हाईकोर्ट ने सुनवाई के बाद कहा था कि याचिकाकर्ता इस अनुबंध के लिए पूरी तरह योग्य है, इसलिए उसकी बोली पर विचार किया जाए। याचिकाकर्ता ने याचिका में आरोप लगाया कि राज्य परियोजना निदेशक समग्र शिक्षा ने निविदा किसी अन्य एजेंसी को दे दी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अलंकृत एजेंसी को ठेका मिल चुका है, उन्होंने फॉर्म भी अप्लाई करवा दिया है प्रयाग पोर्टल के माध्यम से, लेकिन अब जो हाईकोर्ट ने स्टे दे दिया है। तो अब सरकार की ओर से किस कारण से ये टेंडर खारिज किया गया था मास मैनेजमेंट सर्विस प्राइवेट को, इसका एक एफिडेविट दिया जाएगा और उसके बाद हाईकोर्ट की ओर से इस भर्ती को दोबारा से हरी झंडी मिल जाएगी। तो इसमें घबराने की कोई बात नहीं है। एक बार ये भर्ती के फॉर्म अप्लाई किए जा चुके हैं, अगर टेक्निकली रूप से Uttarakhand सरकार का कोई फॉल्ट नहीं है तो ये भर्ती पूरी अवश्य होगी।
अगली जो न्यूज़ है वो है संबंधित है प्राथमिक विद्यालय में चल रही 2930 पदों पर जो भर्ती है, जिसमें डीएलएड वालों ने आवेदन किया है, उनके लिए ये न्यूज़ है। मनचाही तैनाती के लिए शिक्षकों के दाव पर लगानी होगी नौकरी, सरकार ने एक नया गाइडलाइन या आदेश जारी कर दिया है। आइए समझते हैं क्या है मामला। प्रदेश के सरकारी प्राथमिक विद्यालय में 2930 पदों पर शिक्षकों की भर्ती प्रक्रिया चल रही है, जिसकी लास्ट डेट फिलहाल 20 जुलाई है। कुछ लोग उसमें 20 जुलाई तक भी आवेदन कर सकते हैं, वो भी कोर्ट का आदेश है। प्राथमिक विद्यालयों में कार्यरत शिक्षक यदि मनचाहे जिलों में तैनाती की आस में नए सिरे से इस भर्ती में शामिल होते हैं तो उन्हें इसके लिए अपनी पहले से चल रही नौकरी पर दाव लगानी होगी। जैसे कि इससे पहले की वीडियो में भी मैंने बताया था कि कई सारे ऐसे प्राथमिक विद्यालय के शिक्षक हैं जो परमानेंट जॉब में लगे हुए हैं और उनको दो या तीन साल हो गए, चूँकि वो दुर्गम में जॉब कर रहे हैं और सुगम में तैनाती की आस में उन्होंने इस फ्रेश वैकेंसीज में भी आवेदन कर दिया है। उसी के संबंध में ये मामला है। विभाग के अधिकारियों के मुताबिक पहले नौकरी के इस्तीफे के नोटिस के बाद ही उन्हें इस भर्ती में शामिल होने के लिए एनओसी मिलेगी। तो सरकार का एक जियो होता है जिसमें यदि कोई विभाग में सरकारी कर्मचारी है तो समान पद पर वो अप्लाई नहीं कर सकता है। समान पद के लिए एनओसी लेनी होती है और उससे ऊंचे वाले पद के लिए भी एनओसी लेनी होती है। तो यहाँ पे जो ऑलरेडी प्राइमरी शिक्षक है, गवर्नमेंट शिक्षक हैं, उन्होंने एनओसी के लिए अप्लाई किया था, लेकिन वो एनओसी उनको विभाग से नहीं मिल पा रही है। कुछ कंडीशन विभाग ने रखा है, उस कंडीशन को फुलफिल करने के बाद ही उनको शामिल किया जा सकता है। शिक्षक भर्ती को लेकर इस खास बात यह है कि पहले से तैनात शिक्षक भी इस भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हैं। तो इसी में नियमावली में लिखा था कि पहले से शिक्षक यदि कोई है प्राइमरी शिक्षक तो वो भी आवेदन कर सकते हैं। और जहां तक जानकारी मिली है 360 ऐसे प्राइमरी शिक्षक हैं जिन्होंने इस भर्ती में अप्लाई किया है दोबारा से जिला परिवर्तन करने के लिए। इसमें बताया गया, लेकिन कुछ शिक्षकों का कहना है कि विभाग की ओर से इसके लिए उन्हें एनओसी नहीं दी जा रही है, जबकि सेवा नियमावली में यह व्यवस्था है कि पहले से कार्यरत शिक्षक समान पद के लिए दोबारा आवेदन कर सकते हैं। तो आगे बताया गया कि शिक्षकों का कहना है कि शिक्षकों को समान पद पर फिर से भर्ती का अवसर दिए जाने से गढ़वाल मंडल के व कुमाऊं मंडल के कार्य शिक्षक अपने मंडल और जिलों में तैनाती पा सकते हैं। क्योंकि आपको बता दूं कि बहुत सारे ऐसे शिक्षक हैं जो गढ़वाल मंडल के हैं, उनको ज्वाइनिंग कुमाऊं मंडल में मिली हुई है, और कुमाऊं मंडल के भी बहुत सारे ऐसे प्राइमरी शिक्षक हैं जिनको ज्वाइनिंग गढ़वाल मंडल में मिली हुई है, घर से दूर ये नौकरी कर रहे हैं। तो उन्होंने इस आस में इस फॉर्म को अप्लाई किया है ताकि उनको घर के पास में पोस्टिंग मिल सके। जबकि कुमाऊं मंडल के गढ़वाल मंडल के कार्य शिक्षक यदि मेरिट में आते हैं तो उन्हें अपने गृह जिले में तैनाती पा सकते हैं, लेकिन जिलों में जिला शिक्षा अधिकारी ने उन्हें इसके लिए कहते यहाँ कहते हुए एनओसी नहीं दे रहे हैं कि इससे व्यवस्था बिगड़ने की आशंका है, इससे जिलों में शिक्षकों के कई पद खाली हो जाएंगे। प्राथमिक शिक्षक संघ तदर्थ समिति के अध्यक्ष गोविंद सिंह बोरा बताते हैं कि कुछ शिक्षकों ने संगठन को इस समस्या से अवगत करा दिया है, संगठन को विभाग से इस मसले पर बात करनी चाहिए। अब इसमें मामला विभाग एनओसी क्यों नहीं दे रहा है, इससे पहले आप ये समझ लीजिए कि इस संबंध में जो रामकृष्ण उनियाल जी है निदेशक है, उन्होंने क्या कहा है। पहले से कार्यरत शिक्षकों को इस भर्ती में शामिल होने के लिए विभाग को इस्तीफे का नोटिस देना होगा, अर्थात यदि उस भी इस भर्ती में शामिल होना चाहते हैं तो उनको इस्तीफा देना होगा, तभी उन्हें एनओसी मिलेगी। ये कहना है रामकृष्ण उनियाल जी, जो कि निदेशक है प्रारंभिक शिक्षा के। ऐसे में जिन्होंने फॉर्म का अप्लाई किया है अगर वो काउंसलिंग में शामिल होना चाहते हैं, अगर वो चाहते हैं कि उनका फॉर्म कैंसिल ना हो, तो उन्हें एनओसी इसी बेस पे मिलेगी कि उनको विभाग से इस्तीफा देना होगा और इस्तीफे के साथ साथ जहाँ तक मेरी जानकारी है तीन महीने की जो सैलरी है वो भी जमा करना होगा विभाग को, तब जाके वो इस भर्ती में शामिल हो पाएंगे। और उसका भी इतना बड़ा जो रिस्क है कि कोई अपनी गवर्नमेंट या परमानेंट नौकरी को छोड़ के एक फ्रेश नौकरी में अप्लाई करे तो तीन महीने की सैलरी भी गंवानी पड़ेगी। इसके अलावा उनको एक जमी जमाई व्यवस्था या जमी जमाई नौकरी से भी उनको इस्तीफा देना पड़ेगा, तब जाके उनको एनओसी मिल पाएगी। ऐसे में यदि 350 लोग हैं लगभग, तो उन्होंने दोबारा से अप्लाई किया तो ये एक बहुत बड़ा रिस्क भी उनके लिए हो जाता है। अगर कुछ एक ऐसे अभ्यर्थी, मान लीजिए पचास अभ्यर्थी भी ऐसे हैं जो कि दोबारा से अप्लाई करते हैं या वो एनओसी ले पाते हैं, तो भी इस शिक्षक भर्ती पे एक फ़र्क पड़ेगा, क्योंकि जो फ्रेशर है उन पे उनकी मेरिट लिस्ट प्रभावित होगी और जो पचास लोग हैं जो ऑलरेडी जॉब में है, यदि उनकी मेरिट हाई है तो उनको अपने गृह जनपद में भी तैनाती का अवसर मिल सकता है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। इस वीडियो के रिगार्डिंग कोई और जानकारी आपको चाहिए तो मैं कमेंट कर सकते हैं या फिर वीडियो को डिस्क्रिप्शन में आपको हमारे टेलीग्राम और व्हाट्सअप का संपर्क सूत्र मिल जाएगा, उसे भी ज्वाइन कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। बाय बाय, जय हिंद, जय Uttarakhand.